वीकेंड का वार यानि ये नए साल का एपिसोड जिसका सभी बेसबरी से इंतिजार करते हैं लेकिन ओडियन्स बिलकुल भी खुश नहीं है अखिर क्यों नराज है ओडियन्स आईए आपको बताते हैं इस वीडियो में नमस्काल मैं हूँ जोती पाठक और आप देख रहे है करका वीकेंड का वार देखा जाए तो नए साल का सेलिब्रेशन था कई सारे सितारों को बुलाया गया था ताकि यह जो सेलिब्रेशन है और शांदार हो सके लोगों को और पसंद आए तो इसके लिए जनत जुबैर, सदात नेगम, अनुमलिक, पलंतिवारी, शेकर जी को स कि इसपर चु वीवर्स हैं, चु ऑडियंस हैं, उनको ये विकेंड का वार नया साल का जो एपिसोड था बिल्कुल भी पसंद नहीं है, बोरिंग लगा और मोज्ड हिस्ट्री का सबी ने बता दिया, विक पॉस की हिस्ट्री का सबसे बोरिंग ये एपिसोड था, नया साल वाला एपिसोड सबसे बोरिंग था लोगों को बिल्कुल भी नहीं पसंद है लोगों ने क्या कुछ ट्वीट्स किया है आई आपको बताते हैं एक का कहना है कि I think एक कहना है कि I think Big Boss 15 Makers Editing Team ने New Year Celebration में जादा ही नशा कर लिया क्या बखवाज भी के कवार था बखवाज Editing Camera Angles भी बखवाज था So boring episode और इस तरीके से एक tweet है फिर दूसरा tweet है Never seen such a boring New Year episode in the history of Big Boss 15 What the hell was it exactly and why the video call for Shamita only that's totally unfair क्यों Shamita शेती के लिए नी video call था और किसी के लिए क्यों नी था कि ना unfair है ये एक ने कहा फिर एक का कहना है कि before everybody starts with the favoritism narrative and ruins the moment like look like the family week is cancelled and everybody will get video calls from families sooner or later throughout the week and also the channel has clearly made her call first and on the weekend कवार और TRP TRP के लिए जो शिल्पा शेती है उनका video call रखा गया था episode ends with this makers ने सबको pop-up बना दिया pop-up बना दिया makers ने जिस तरीके से ये episode end हुआ तो सभी का अलग-अलग reaction आ रहा है सभी को boring लगा है ये weekend का वार नया सालक एपिसोड आप सभी को कैसा लगा हमें जरूर बतायेगा comment section में comment करके और देखते लिए पीफाफूस पीफाफूस